हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है? तो दोस्तों आज मैं आपके सामने यहाँ पर GATE 2024 के रिगार्डिंग एक बहुत ही शानदार टॉपिक लेके आया हूँ। तो आज हम यहाँ पे बात करेंगे कि GATE एग्ज़ाम देके आपके पास कौन-कौन सी अपॉर्चुनिटी हैं, क्या-क्या इसके बेनिफिट्स हैं, इसके ऊपर आज हम यहाँ पे बात करेंगे। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको GATE की वेबसाइट के ऊपर जाना है। तो अपने गूगल के ऊपर GATE 2024 लिख दीजिए, जो पहला लिंक आएगा उस पर क्लिक कर दीजिए। तो जैसे आप पहले पहले लिंक पे क्लिक करेंगे आपको इस टाइप का एक इंटरफेस यहाँ पे दिखाई देगा। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस इंटरफेस पे आपको क्या-क्या दिखाई दे रहा है। यहाँ पे लिखा हुआ है आपके सामने home, GATE papers, download, opportunities, exam cities, registration, FAQs और कॉन्टैक्ट। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा अपॉर्चुनिटी वाला कॉलम है इस पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही मैं इस लिंक पे क्लिक करूंगा, है ना, जैसे हमने इस लिंक पे क्लिक करा तो इस टाइप का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। मैं इसको स्क्रॉल करके ऊपर कर देता हूँ। तो यहाँ पे लिखा हुआ है हमारे पास जो अपॉर्चुनिटी है, ये आपको GATE ने खुद बताइए कि क्या-क्या आपके अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। तो graduate aptitude test in engineering GATE, है ना, यहाँ पे आपको लिखा हुआ है is a prestigious national level exam, ठीक, यहाँ पे ये हमारे पास है। अब आप इसको यहाँ पे देख सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि कहाँ कहाँ पर आप इसके थ्रू अप्लाई कर सकते हो। तो जैसे ही इन्होंने लिखा हुआ है कि various under graduate level subjects, तो GATE के थ्रू आप क्या कर सकते हो, इंजीनियरिंग, टेक्नोलॉजी, साइंस, आर्किटेक्चर, चाहे humanities for admission to various master and doctoral programme. तो आप GATE एग्जाम देकर यहाँ पर मास्टर प्रोग्राम्स में और डॉक्टरल प्रोग्राम में, यानी कि मास्टर प्रोग्राम से मेरा मतलब है एमटेक में, या आप डॉक्टरल प्रोग्राम से मेरा मतलब पीएचडी में अप्लाई कर सकते हैं। तो GATE के थ्रू आप लोग यहाँ पर मास्टर्स और पीएचडी में एनरोल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज है। एंड बाय सम पीएसयू यानी कि पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग। तो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग से मेरा मतलब पीएसयूज में जॉब आप कर सकते हो, जैसे कि आपका इंडियन ऑयल हो गया, ठीक है, आपका यहाँ पे कोल इंडिया हो गया, आपका रेलवेज हो गया, आपका भेल हो गया, ठीक है, आपका यहाँ पे पावर ग्रिड हो गया, आप इसमें भी अप्लाई कर सकते हो इस GATE एग्जाम्स को देकर। तो इन्होंने खुद ही लिखा हुआ है कि आप मास्टर्स में अप्लाई कर सकते हो, डॉक्टर प्रोग्राम में अप्लाई कर सकते हो और पीएसयू जॉब्स में भी आप अप्लाई कर सकते हो। तो अब बात करते हैं एडमिशंस की। तो valid GATE score can be used for seeing admission to master program and direct doctor program in engineering, technology, science, architecture और ह्यूमैनिटीज, ठीक है। तो इनमें आप अप्लाई कर सकते हो। Doctor programs in relevant branches of engineering, technology, science, architecture and humanities, ठीक है, in the institute supported by the MOE and other government agency, ठीक है। तो यहां पर है। इसके बाद हम बात करते हैं फाइनेंशियल असिस्टेंस की। तो फाइनेंशियल असिस्टेंस आप देखोगे qualifying GATE score can be used for seeking financial assistance towards, ठीक है। तो master programs and direct doctoral program in engineering science technology, तो ये सब हमारे पास है, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि अगर आप मास्टर्स के अंदर अप्लाई करते हो, अगर आप मास्टर्स के अंदर अप्लाई करते हो तो यहाँ पे लिखा हुआ financially assistant given to MTech. मैं एमटेक की बात कर रहा हूं, जो भी लोग यहाँ पे GATE के थ्रू एमटेक, एमटेक करना चाहते हैं उनको यहाँ पे 12,400 पर मंथ ये स्टाइपेंड उनको मिलेगा, यानी कि 12,400 रुपए आपको पर मंथ मिलेंगे, ठीक है, per month and generally paid for 22 months, यानी कि 2 साल का डिग्री कोर्स होता है तो उसके हिसाब से आपको 22 मंथ तक यहाँ पे इतने रुपए मिलेंगे, ठीक है। तो ये हो गया। अब अगर हम बात करते हैं पीजी स्कॉलरशिप की, ठीक है, पीजी स्कॉलरशिप की अगर बात करते हैं, जैसे इसमें हम बात करते हैं financially assistant given for PhD, है ना, डायरेक्ट पीएचडी, तो इन इनमें आपको क्या मिलेगा, 37,000 पर मंथ, यानी कि 37,000 रुपए आपको पर मंथ मिलेंगे, ठीक है, for the first 2 years. तो पहले 2 साल के लिए आपको, अगर आप पीएचडी करते हो तो पहले 2 साल के लिए आपको यहाँ पे 37,000 रुपीज मिलेंगे। देन आफ्टर वो रकम बढ़ के आपकी 42,000 रुपीज पर मंथ हो जाएगी, है ना। यहाँ पे लिखा हुआ है per month from the third to fifth year, ministry of finance से, तो ये आपको यहाँ पर मिलेगा। इसके बाद आप वैकेंसी दे सकते हो, रिक्रूटमेंट आप देख सकते हो। तो many public sector undertaking PSUs have been using the GATE scores in their recruitment process, ठीक है। तो यहाँ पर ये है हमारे पास, तो इन्होंने कुछ लिस्ट दी हुई है सच एज पीएसयू, जैसे मैंने आपको बताया भेल हो गया है, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड भेल हो गया आपके पास, भारत संचार निगम लिमिटेड बीएसएनएल हो गया आपके पास, कोल इंडिया लिमिटेड ये मैंने आपको बताया सीआईएल हो गया, सेंटर ऑफ रेलवे इंफॉर्मेशन मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं, ठीक है, कि कहां कहां पे आप अप्लाई कर सकते हो। तो ये सारी की सारी आपके सामने पीएसयूज हैं, आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। लेकिन एक चीज का आप ध्यान रखें कि आपका GATE स्कोर बहुत ही ज्यादा अच्छा होना चाहिए। अगर आपको डायरेक्ट पीएसयू में अप्लाई करना है, पीएचडी में अप्लाई करना है, तो GATE स्कोर कार्ड यानी कि अच्छी रैंक और GATE स्कोर कार्ड का अच्छा होना बहुत ही जरूरी है। तो यह है हमारी अपॉर्चुनिटी, मतलब GATE के थ्रू आप एमटेक कर सकते हो, आप पीएचडी कर सकते हो और आप पीएसयू में जॉब कर सकते हो। अगर आप मास्टर्स करते हो तो 12,400 रुपये आपको मिलेंगे फॉर दी 22 मंथ्स। वहीं पर अगर आप पीएचडी करते हो तो फर्स्ट 2 इयर्स आपको 37,000 रुपीज मिलेंगे। वहीं पर अगर उसके पहले 2 ईयर में, उसके बाद वही रकम बढ़ के आपकी 42,000 रुपीज पर मंथ हो जाएगी और देन उसके बाद आप यहाँ पे पीएसयू में अप्लाई कर सकते हो। तो ये थे हमारे गेट्स के बेनिफिट्स, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं आपसे किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।